जगुआर तेंदुआ और चीता इनके बीच क्या अंतर होता है? हम आप में से अक्सर कई लोग चीता, तेंदुआ या जगुआर को देखकर कन्फ्यूज हो जाते हैं। इन सभी में फर्क पता ही नहीं चलता है। इसलिए हम आज आपको बताएंगे कि चीता, तेंदुआ और जगुआर में क्या फर्क होता है। और आप इनकी पहचान कैसे कर सकते हैं। नमबर एक पर आता है जगुआर जगुआर आम तोर पर दक्षणी पश्चिमी अमेरिका, मेक्सिको, मध्य अमेरिका, अमेजन के जंगल, परागवे और अर्जेंटीना के दलदली इलाकों में पाया जाता है। जगुआर की आउसत उंचाई 75 सेंटी मीटर तक होती है और लंबाई 150-180 सेंटी मीटर के बीच होती है। इसके अलावा इसकी पूंच लगभग 70-90 सेंटी मीटर तक होती है। जहां तक इसके वजन की बाग करे तो इसका वजन लगभग 65 से लगभग 140 किलोग्राम तक होता है। जगवार का कोट हलके पीले से लेकर भूरे या लाल पीले रंका होता है। और इसका निचला हिस्सा सफेध होता है और गोल-गोल काले धब्बों से ढखा होता है। जगवार का जबड़ा इतना ज्यादा मजबूत होता है कि ये कचुए का कवच हो या मगरमच्छ की खाल सब को फार देता है। जगवार के पसंदीदा शिकार हिरन, बंदर, कैमन और मगरमच्छ जैसा जीव होता है। इन सब के अलावा यह चीन्टी खोर, पक्षी, कचुआ छिपकली और सांप का भी शिकार करते हैं। और मादा जगवार का गर्भाधान 90-111 दिनों तक रहता है। जगवार के जीवनकाल की बात करे, तो जंगल में जगवार का ओसत जीवनकाल 12-15 वर्ष के बीच होता है। नमबर दो पर आता है। तेंदुआ तेंदुआ चीन, घुटान, नेपाल, भारत, रूस और मंगोलिया सहित 12 देशों में पाया जाता है। भारत में तेंदुआ सभी प्रकार के जंगलों में पाया जाता है, ये उश्नकटिबंधिये वर्षावनों से लेकर सम्शितोष्न पर्ण पाती और अल्पाइन शंकुधारी जंगलों तक। ये सूखी जाडियों और घास के मैदानों में भी पाया जाता है, तेदुआ का शरीर लंबा और पैर छोटे होते हैं, और इसका सिर चोड़ा होता है, और खोपड़ी विशाल होती है, और शक्तिशाली मांस पेशियों वाला बड़ा जबड़ा होता है, इसके पास 16 kg तक होता है, और इसकी लंबाई 92-183 cm तक होती है, और 56-102 cm लंबी होती है, और उंचाई 60-70 cm तक होती है, तेदुए के पसंदीदा शिकार खुरदार जानवर होते हैं, जैसे म्रिग, चिकारा और भैंस, इनके अलावा यह अन्यमध्यम आकार के जानवरों जैसे हिरन, वर्थोग और प्राइमिट्स का भी शिकार करते हैं, और मादा तेंदुए का गर्भाधान 90-105 दिन तक होता है, और तेंदुए का ओसत जीवनकाल 12-17 वर्ष तक होता है, नमबर 3 पर आता है, चीता, चीते का शरीर पतला होता है, और शरीर की तुलना में इसके अंग और इसके रंग की बात करे, तो इसका रंग पीले रंग की तीवरता में भिन्न होता है, और ये पिछली प्रजातियों की तरह एक विशेश आकार स्थापित किये बिना, इसके पूरे शरीर पर छोटे-छोटे काले और गोल धब्बे होते हैं, और इसका वजन 20-72 किलोग्र के बीच होता है, जबकि इसकी लंबाई 112-150 cm और उंचाई 66-94 cm के बीच होती है, चीते खुले घास के मैदान और सवाना में पाए जाते हैं, लेकिन ये सूखे जंगलों और खुले जंगलों, चट्टानी पहाडों और रेगिस्तान में भी पाए जा सकते हैं, ये मुख्य केनिया, मोजामबिक, जामबिया और जिंबाबवे सहित, पूर्वी और दक्षणी अफरीका में पाए जाते हैं, चीता जमीन पर दुनिया का सबसे तेज दोडने वाला जानवर है, ये 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दोड सकता है, और ये जगवार और ये म्रगों का शिकार करता है, ये आम तोर पर अपने शिकार का पीछा करते हैं, और फिर उसके गले को काटते हैं, और मादा चीता का गर्भधान तीन महीने का होता है, एक आजात चीते की आयू 10 से 12 वर्ष के बीच होती है.